नमस्कार दोस्तों, आज हम विशेष रूप से जूनियर हिंदी TRANSLATOR के पेपर टू के बारे में चर्चा करेंगे। आइए हम देखते हैं क्या-क्या हो सकता है इसमें। पेपर टू की परीक्षा दो भागों में होती है। दो घंटे का यह पेपर होता है, जिसमें पहला भाग होता है अनुवाद करने का, एक हिंदी से अंग्रेजी, एक दूसरा अंग्रेजी से हिंदी, और इसके दूसरे पार्ट में होता है पैसेज लेखन का, यानी कि एक अंग्रेजी में पैसेज लिखना है आपको और एक हिंदी में लिखना है। आज के इस सत्र में हम केवल पार्ट वन के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें अनुवाद का कार्य रहता है। आपको जो उत्तर पुस्तिका दी जाती है उसके अंत में रफ कार्य करने के लिए एक्स्ट्रा शीट होता है, जिसमें आप रफ कार्य कर सकते हैं। स्पष्ट है कि एक बार कलम उठा करके आप अनुवाद कार्य पूरा नहीं कर सकते। इसके लिए ज़रूरी है आप रफ वाले पृष्ठ में अनुवाद कार्य करना प्रारंभ करें और एक खाका सा बना लें। जितनी भी उसमें त्रुटियां हैं या अशुद्धियां हैं उनको आप ठीक कर सकते हैं और उसके बाद में आप अनुवाद को स्वच्छ पृष्ठ में या कि फेयर करेंगे। आप अपना समय यदि बांटें तो देखें आधा आधा घंटा एक एक चीज़ पे आप दे सकते हैं। आधा घंटा पैसेज लिखने पे एक, दूसरा आधा घंटा दूसरा पैसेज लिखने पे, तीसरा आधा घंटा अनुवाद पे, हिंदी वाले पे या अंग्रेजी वाले पे। इस तरह से आप अपने आप को बांट सकते हैं। तो जब आप एक आउटलाइन बना लेते हैं और उसके बाद उसको फेयर करते हैं तो उसमें आपके नंबर कटने की संभावनाएं कम हो जाती हैं और आप उसमें अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं। इसमें सबसे बड़ी बात है, आप जो कुछ भी अनुवाद करते हैं उसकी एक बार अच्छी तरह से समीक्षा करके और फिर फेयर करेंगे तो आपके अंक उसमें बहुत अच्छा मिल सकता है। अब रही बात अनुवाद के अभ्यास की। अनुवाद का अभ्यास हम कैसे प्रारंभ करें? अनुवाद का सबसे बड़ा टूल है डिक्शनरी, और हम अक्सर आलस्य की वजह से ऑनलाइन डिक्शनरी का प्रयोग करते हैं। ऑनलाइन कई तरह की डिक्शनरियां हैं जिनके कई विकल्प मिलते हैं और इससे कन्फ्यूज़न बढ़ता है। इसलिए मेरा सबसे पहला सुझाव है आपको कि आप ऑफलाइन शब्दकोश का प्रयोग करें। कोई भी अच्छा शब्दकोश ले लें और उसका प्रयोग करें तो बहुत अच्छा होगा। जहाँ तक अनुवाद के अभ्यास की सामग्रियों का प्रश्न है, आप प्रारंभिक अनुवाद के लिए एन सी ई आर टी की कोई भी पुस्तक ले लीजिए, हिंदी की, अंग्रेजी की, कहानियों की, आप उससे अनुवाद करिए, हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी की। एडवांस लेवल के लिए एडवांस लेवल के लिए आप योजना या इस प्रकार की कोई पत्रिका ले सकते हैं। योजना में सबसे अच्छी बात है कि उसकी अंग्रेजी और हिंदी दोनों संस्करण उसका निकाला जाता है, तो आप अपने अनुवाद की समीक्षा और मेल कर सकते हैं। यदि आपके पास इग्नू पी जी टी टी का मटेरियल है तो वह तो सर्वोत्तम होगा, उससे भी अभ्यास करें। चलिए फिर आज इतना ही। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले सत्र में।